शाओमी लेकर आ रहा है अपना नोट सीरीज में रेडमी का नोट 12 प्रो बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्मार्टफोन हो सकता है अगर आप एक फ्यूचरिस्टिक स्मार्टफोन लेना चाहते है या आप एक 5G स्मार्टफोन लेना चाहते है बजट स्मार्टफोन लेना चाह इसकी प्राइज हो सकती है यह सारी डिटेल आम इस यूडियो में देखेंगे बात अगर इसके डिस्प्ले से करेंगे तो यार फ्रेंड 6.67 इंचेस की 128 के साथ डिस्प्ले आ सकती और एमुलेट पेनल के साथ तो डेफिनेटली बहुत ही जादा अची डिस्प्ले जो आपको देखने को मिलेगी महीं पर थोड़ा सा आगे अगर चलेंगे और बात कर लेंगे अगर इसके परफॉमेंस क्यों तो यार फ्रेंड इसी स्मार्टफॉन में एस यू नो कि मैंने आपको और रेडी बता दिया है कि यह स्मार्टफॉन आ रहा है 5G कनेक्टिविटी के साथ य प्राइमेरी केमरा रहने वाला है आट एंगल लेंज फाइप संचर प्रस्टू एंपी का मैक्रो लेंज रह सकता है महीं पर बात इसके सेलफी शूटर की करेंगे तो यार फैन इसी स्मार्टफॉन में 16 MP का सेलफी शूटर देखने को मिल सकता है जो कि यार ओवरॉल बहु स्मार्टफॉन दे रहा है आपको 6128 का बेज वेड़न फ्लस एट 256 का भी वेड़न देखने को मिलेगा फ्रेंट अगर इसके बैटरी की करेंगो तो यार फ्रेंट पांच हजार मेंच की बिग बैटरी दे रहा है यह स्मार्टफॉन और वह भी 33 वोट के पार महीं पर बात अगर इसके लॉंच डेट की करेंगो तो यार फ्रेंट अगर आपने सारे स्पेसिपिकेशन्स या सारे फीचर्स जान लिये हैं और उसके बात अगर मैं आपको प्राइस या आपको लॉंच डेट नहीं बताऊं तो यार फ्रेंट थोड़ा सा इंजस्टिस हो सकता एस सम रूमर्स एंड बात अगर फाइनलिस के प्राइस की करेंगे तो यार फेंड यह स्मार्टफोन आ सकता है जैसे ही आगे कुछ रूमर्स इंकलकर सामने आएंगे मैं आपको बता दूँगा वीडियो कैसा लगा वीडियो आपको अगर थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनलर को सब्सक्राइब कर दे क्या फ्रेंड में लेकर आते रहा तो आमके लिए शी